हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज की लेटेस्ट कॉम्पिटिटिव एग्जाम और जॉब अपडेट बताऊंगा, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक्स, नए लोग सब्सक्राइब करना ना भूले। तो आज है जो कि सबसे पहले BSSC CGL 3 जो फ्री री एग्जाम हो रही है उसके बारे में चर्चा करूँगा, उसके बाद अन्य खबरों पर चर्चा करूँगा। तो शुरू करते हैं। आज जो है आपको 9 बजे से थोड़ी देर के बाद है जो कि आपको प्रवेश पत्र मिलना शुरू हो जाए, प्रवेश करना शुरू हो जाएगा, जहां भी आपके कक्षे 506 केंद्रों पर है जो कि बिहार में परीक्षा, और ये लगभग 3 लाख परीक्षार्थी है जो कि इसमें बैठेंगे। और क्योंकि उम्मीद बनाएं कि ये परीक्षा है जो कि शांतिपूर्ण और कोई बिना हलचल के जो कि समाप्त हो जाए, क्योंकि अगर फिर से कुछ होती है तो फिर से और भी डिले हैं जो कि हो सकती है। इसीलिए आप लोग जो कि मनाएं कि जो भी लोग या तो सेकंड पाली हों या थर्ड पाली वाले हों, फर्स्ट पाली वाले तो परीक्षा देंगे ही, तो वो सारे जो कि आप परीक्षा दें। और जो लोग अभी देख सकते हैं उनके लिए यही राय है कि आप अपने पूरे एफर्ट है जो कि लगाएं। कभी भी आप 99% है जो कि एफर्ट ना लगाएं, बाद में अफसोस नहीं होना चाहिए परीक्षा हॉल में कि मैं ये कर सकता था और ये मैंने नहीं किया। इसलिए क्वेश्चन को देखें और जहाँ तक आपकी क्षमता है वहाँ तक पढ़ें। थोड़ी सी मैथ्स और रीजनिंग के लिए समय बचा कर रखें, जो जनरली ये परीक्षाओं में प्रॉब्लम होती है। तो आप लोग है जो कि कम से कम है जो कि उस समय का है जो कि काफ़ी ध्यान रखेंगे। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा कि क्वेश्चन आसान थे मैथ का, लेकिन बना नहीं पाए। उसका कारण क्या है कि उनके पास समय नहीं बचा। तो जीएस के प्रश्नों में आपको तेज़ी दिखाना पड़ेगा। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जीएस के प्रश्न चाहे साइंस के प्रश्न हो, लगभग 70 से 75 क्वेश्चन, वहाँ पर क्या करते हैं उस पर भी समय लगाते हैं। उसको आपको एक नज़र में देखना है, बनाना है नहीं बनाना है, या जो आंसर है उसको आप पहले से ही क्लियर कर लें या उसको रंग लें। तो ये प्रक्रिया अगर आप बनाएंगे, अपनाएंगे कि जीएस प्रश्नों को तेज़ी से बनाएंगे तो मैथ और रीजनिंग के लिए समय बच जाएगा। कठिन से कठिन प्रश्न भी अगर मैथ और रीजनिंग में आ गया तो उसमें भी आप समय दे सकते हैं। लेकिन जैसे ही आप जीएस के प्रश्नों पर काफ़ी ज़्यादा समय देंगे तो निश्चित रूप से आपको मैथ और रीजनिंग कम, और फिर आसान क्वेश्चन भी आपको हड़बड़ाहट में बनाने पड़ेंगे और प्रेशर में क्या होगा कि आपको नहीं बन पाएगा। जहाँ तक संभव हो अगर तेज़ी से बनाना है तो पहले मैथ और रीजनिंग ही बना ले कि जो जो कम से कम आसान क्वेश्चन जो आपको आता है वो तो गलत नहीं होगा। जीएस में तो कन्फ्यूजन सब रहेगा ही, इसीलिए अगर जिनको समय का प्रॉब्लम हो मैथ और रीजनिंग को पहले बना ले कि जल्द से जल्द कम से कम जो बनने लायक क्वेश्चन को बना, फिर हार्ड क्वेश्चन को बाद में छू सकते हैं, फिर जीएस बना ले। तो ये प्रक्रिया आप अपना सकते हैं। तो जो भी लोग आज भाग ले रहे हैं उनको हार्दिक शुभकामनाएँ कि आप है जो कि आप सफल हों और जो भी 12-14 हज़ार जो रिजल्ट आएगी वो। और ये पूरी प्रक्रिया आप अगर कैलेंडर देखें तो जो कैलेंडर में दिया हुआ ये पूरी तरह डिले हुई, कारण कि ये फिर से री एग्ज़ाम हो रही है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या था, ये जो आपका कैलेंडर था उसमें कैलेंडर में आप अगर देखेंगे तो प्रारंभिक परीक्षा का प्रकाशन था बीस से तीस जनवरी, लेकिन और अभी मार्च हो गई तो मुख्य परीक्षा की संभावित तिथि थी मार्च 2023, लेकिन अभी प्री एग्जाम ही हो रही है। मुख्य परीक्षा के रिजल्ट है जो कि अप्रैल तेईस में प्रकाशन होना था और अनुशंसा है जो कि मई जून 2023 में है जो कि होना था, लेकिन ये अब डिले हो गई है। अब कम से कम है जो कि तीन चार महीने तो ज़रूर डिले हो गई है। अगर फिर भी अगर ये परीक्षाएँ प्रक्रिया रहती रही तो इस साल के अंत तक है जो कि आपकी प्रक्रिया पूरी हो सकती है, लेकिन अब आगे कुछ नहीं होना चाहिए, जिससे कि आप देख सकते हैं। और अब आते हैं दूसरी खबरों पर। आपको बीपीएससी है जो कि कल है जो कि आपको फाइनल आंसर की जारी किया है, और ये पहले भी कहा गया था कि इस बार क्या किया जाएगा, फाइनल आंसर की जनरली क्या होता था, प्री एग्जाम के बाद दिया जाता, जैसे प्री एग्जाम निकला उसी समय फाइनल आंसर की अड़सठवीं बीपीएससी। लेकिन अब क्या है कि ये फाइनल आंसर की है जो कि के लिए भी ऑब्जेक्शन मांगा गया है, तो इसको देखते हैं इस नोटिस में क्या है। तो फाइनल आंसर की भी जारी कर दिया गया है, लेकिन इसके बाद भी जो कि आपत्ति है, मतलब एक और मौका दिया चार तीन से आयोग के वेबसाइट पर औपबंधिक उत्तर जिन प्रश्नों को आपत्ति है उत्तर माना जा सकता, आपत्ति विचारणीय नहीं है, फिर से मतलब ये आपको दिया जा रहा प्रारंभिक परीक्षा का, और फिर भी आपत्ति है तो आप दे सकते हैं, और कब तक दे सकते हैं तो ये जो है आपको अठारह दो के आयोग के तो इसको आमंत्रित किया गया था, चार तीन के आयोग से उपलब्ध रहेंगे। औपबंधिक उत्तर जिन प्रश्नों में आपत्ति नहीं प्राप्त उन उत्तरों के सही माने जाएंगे। औपबंधिक उत्तर में जिन प्रश्नों की निर्धारित तिथि का आपत्ति प्राप्त है उनकी समीक्षा के उपरांत सही उत्तर अब अब इन कोई नई आपत्ति अथवा किसी नई आपत्ति कोई उत्तर स्वीकार नहीं होगा। मार्ग संबंधित अभिकल्पता जो इस आदर्श उत्तर से संतुष्ट नहीं है और उनके पास अपनी आपत्ति के पक्ष में कोई नया साक्ष्य जो पूर्व में समर्पित नहीं हो, वो है जो कि केवल वैसे अभ्यर्थी प्रमाणिक स्रोत का जो सात तीन तक आपको देना है। मतलब ये कहा जा रहा है कि इसमें जो पहले से जो प्रमाण दिए हैं उसके अलावा भी अगर जो आपको आंसर पर आपत्ति है तब है जो कि आपको देना है, मतलब एक बार और सुधर सकती है। तो आप लोग देख लें, अभी भी अगर आंसर एक बार ज़रूर मिला लें और कि कितने मार्क्स आ रहे हैं, क्योंकि आपको मौका दिया गया। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि उनको खुद नहीं याद रहता है कि कौन सा प्रश्न मैंने मारा है, तो ये आप है जो कि अगर आप जो लोग क्वेश्चन में टिक लगाते हैं उन लोगों को तो याद रहता है, और काफ़ी दिन हो जाने के बाद लोग भूल भी जाते हैं। तो ये आंसर किया जो कि पूरी यहाँ पर क्लियर किया हुआ है, जैसे एक का प्रश्न जो भी है उसमें no objection received in this पर, मतलब अगर नाउ फाइनल आंसर, मतलब जिस पर आपत्ति नहीं है एंड तो वो है जो कि पहले ही ये फाइनल आंसर मान लिया गया। जो जो पर आपत्ति है पूर्व में सी is baseless या रॉन्ग, मतलब पूरी डिटेल है जो कि प्रश्नों पर है जो कि कहाँ कहाँ से लिया गया है वो सारा है जो कि हर प्रश्न में जो कि डिटेल दिया गया है, क्यों किया गया है या चेंज किया गया है या नहीं, नो ऑब्जेक्शन है तो इसको फाइनल आंसर की मान लिया गया। तो सारे प्रश्नों पर अगर आप देखेंगे तो ये आप दिया गया है। तो आपको आपत्ति है तो सात तीन तक है जो, लेकिन नए साक्ष्यों का पुराना जो साक्ष्य दिए उसको अब माना नहीं जाएगा क्योंकि उस पर अब विचार किया जा चुका है। अब बात करते हैं दरोगा वैकेंसी की, क्या कोई उम्मीद है? तो अगर इस खबर को देख सकते हैं कि ये जो है सत्रह सौ अंठानवे नए दरोगा, इसमें पहली बार सबसे अधिक महिला अफसर। बिहार पुलिस एक साथ है जो कि उन्नीस सौ दरोगा में जिसे पहली बार सबसे अधिक सात सौ इकतीस महिला और शेष बारह सौ सैंतालीस पुरुष सभी दो हज़ार उन्नीस बैच के जिनका प्रशिक्षण पूरा होने के बाद दीक्षांत समारोह है जो कि हुआ। बिहार पुलिस का कर्मी पुलिसकर्मियों की दूर करेगा। तो अब सवाल है कि ट्रेनिंग का भी टेंशन ख़त्म हो गया कि आपकी ट्रेनिंग है जो कि सत्रह सौ ये जो अंठानवे थे और इसमें तो अब जो है क्या ये वैकेंसी है जो कि अब आ सकती है क्योंकि इसकी इनकी भी ट्रेनिंग है जो कि पूरी। तो अभी जो है वैसी कोई हलचल नहीं है कि आपको जब भी ये थोड़ी बहुत हलचल तो 112 वाले दरोगा के दरोगा में डिले हो सकती है। और अभी हाल फिलहाल में कोई ऐसी चर्चा नहीं कि आपको तुरंत है जो कि वैकेंसी आ रही है बिहार दरोगा की कम से कम। हालांकि एक पक्ष में आपके हैं जो लोग तैयारी कर रहे हैं उनके एक पक्ष में कि ट्रेनिंग इन लोगों की जो पुराने बैच की है वो पूरी हो चुकी है। झारखंड के खबरों की ओर करते हैं तो नई नियोजन नीति तैयार हो गई, जल्द ही सत्रह हज़ार नौ सौ इकहत्तर पदों पर होगी नियुक्ति। इनमें पचपन सौ से अधिक पीजीटी शिक्षक हैं। झारखंड में नई नियोजन नीति तैयार है, इस पर कैबिनेट की मुहर भी लग चुकी है, इसमें नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया। अब जल्द ही सत्रह हज़ार नौ सौ इकहत्तर पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होगी। दरअसल राज्य सरकार ने नियोजन नीति में बदलाव कर दिया। इसमें सामान्य वर्ग के अभ्यर्थियों को दस से बारहवीं पास करने की अनिवार्यता थी। हाईकोर्ट ने असंवैधानिक बताते हुए जो कि नियोजन नीति को रद्द, इसके बाद विभागों द्वारा भेजी गई अठारह नियुक्ति अधियाचना रद्द कर दी गई। इन पदों पर अब जल्द ही नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होगी। वहीं प्लस टू हाई स्कूलों में स्नातकोत्तर अधिक इस पर मंजूरी दे, अब यह मंजूरी है जो कि J P S J S S C इन पदों की नियुक्ति सत्रह हज़ार नौ सौ इकहत्तर पदों पर है जो कि होगी। और कौन कौन से पद हैं तो क्या क्या है, तो झारखंड वैज्ञानिक सहायक प्रतियोगिता के तिरसठ, झारखंड सामान्य जो सबसे इम्पोर्टेंट जो परीक्षा है उस पर चर्चा करते हैं। तो ये जो है आपको सामान्य स्नातक स्तरीय वाला नौ सौ छप्पन है, जिसको जे एस एस सी में सहायक प्रशाखा पदाधिकारी बिहार में सचिवालय सहायक कहा जाता है। फिर डिप्लोमा स्तर के जो आप इलेक्ट्रिकल, सिविल, मैकेनिकल उसके पोस्ट हैं, उसी तरह तीन पोस्ट है। उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता है, आईटीआई से भी है जो कि प्रशिक्षण अधिकारी प्रतियोगिता सत्ताईस है। फिर इंटरमीडिएट स्तर के नौ सौ इक्यानवे परीक्षा है, नगर पालिका से नौ सौ इक्कीस, चार सौ चौवन है जो कि तकनीकी विशिष्ट, आशुलिपि के भी चार सौ बावन है, शिक्षक के इकतीस सौ बीस है, सहायक प्रतियोगिता परीक्षा छः सौ नब्बे है, डिप्लोमा स्तर के आईटीआई में पता नहीं सात सौ लैब असिस्टेंट के चार सौ नब्बे पद है। मतलब ये वैकेंसी है जो कि नियमावली में जो पंद्रह की अगर नीति की बात करें तो सामान्य अभ्यर्थियों में आप बैठ सकते हैं, झारखंड के बाहर के राज्य भी फाइट पूरी सीटों पर कर सकते हैं। तो इन्हीं अपडेट के साथ धन्यवाद।